बच्चों, हम सभी अपने जीवन में अलग-अलग आवश्यकता की वस्तुओं का उपयोग करते हैं। जैसे कि गेहूँ, धान है और इससे हम आटा या चावल इस टाइप की वस्तुओं का जो है वो उपयोग करते हैं। तो ये आ, इनका कच्चा माल एक अलग है, मतलब हम आटा उपयोग कर रहे हैं या चावल उपयोग कर रहे हैं तो इसके पहले इसका एक अलग रूप था, वो गेहूँ के रूप में था और एक जो है वो धान के रूप में था। इसका रूप परिवर्तन होकर ये हमारे पास चावल और आटे के रूप में आया है। इन जो अनिवार्य आवश्यकताओं की यदि हम बात करें जो हमारे जीवन के लिए अनिवार्य हैं, तो इन सभी के अतिरिक्त भी हमें अपने जीवन में और भी आवश्यकता की जो वस्तुएँ हैं वो उपयोग करनी पड़ती हैं। जैसे हम चाहे यातायात के साधन के बारे में बात करें या फिर अपने घर में उपयोग की जाने वाली एक छोटी सी सुई जिसमें हम बैठते हैं, एक चेयर की बात करते हैं, घर में उपयोग किए जाने वाले बर्तनों की बात कर लें, हम दवाइयों का उपयोग करते हैं। इस टाइप की बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो हम अपने दैनिक जीवन में उपयोग में लेकर आते हैं। तो क्या आपको पता है कि ये सारी वस्तुएँ जो हैं वो आ, किसी न किसी उद्योग में जो है वो निर्मित की जाती हैं। इन सभी का रूप परिवर्तन जो है वो उद्योग में होता है। यदि हम बात करें कि ये सभी जो उद्योग हैं वो हम इन्हें वर्तमान अर्थव्यवस्था की रीढ़ के रूप में कह सकते हैं। और जब हम उद्योग कह रहे हैं तो या विनिर्माण उद्योग की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि विनिर्माण क्या है। तो विनिर्माण चाहे वो कोई भी कच्चा माल हो, उसका रूप परिवर्तन करके उसे पर, परिशोधित करके जो उसका दूसरा रूप या हम ये कहें कि उसे अपने उपयोग के लायक बनाया जाता है जहाँ पर, उसे हम विनिर्माण कहते हैं। और जब किसी स्थान में ये प्रक्रिया सतत रूप से, अनवरत रूप से और स्थान विशेष में चलती है तो उसे हम विनिर्माण उद्योग के नाम से जानते हैं। विनिर्माण उद्योग जो है वो किसी भी कच्चे माल को या किसी भी वस्तु को आ, उसका रूप परिवर्तित करके, उसे परिवर्धित करके और ज़्यादा उपयोगी और मूल्यवान बनाने की प्रक्रिया है।
अब जब हम विनिर्माण उद्योग की बात करते हैं तो अभी हमने जैसे देखा कि जो हम आटा उपयोग कर रहे थे वो पहले गेहूं था, गेहूं की फसल के रूप में था और उससे हमने गेहूं प्राप्त किया और फिर गेहूं को पिसाकर आटे के रूप में हम रोटी बनाने के लिए उसे प्रयोग करते हैं। ठीक उसी प्रकार हम जब भी विनिर्माण उद्योग की बात करते हैं तो उसमें कच्चा माल जो है वो कुछ भी हो सकता है। जैसे कि हमारे धरातल पर मिलने वाला जो पत्थर है वो पहले जब धरातल पर ऐसे ही पड़ा हुआ है तो वो एक पत्थर है, फिर हम भूमि से खोद कर उस पत्थर को तराश कर एक मनचाहा आकार और रूप देते हैं तो आ, हम ये कह सकते हैं कि जो वो मनचाहा आकार और रूप हम उसे प्रदान कर रहे हैं वो किसी उद्योग में प्रदान किया जा रहा है। आप अपने घरों में टाइल्स, मार्बल ये जो उपयोग करते हैं उसे हम अपने रूप, अपनी पसंद के अनुसार उसका जो रूप है वो परिवर्तित कर देते हैं। ठीक उसी प्रकार जैसे जूट है, जूट की हम बात करें तो हम देखेंगे कि जूट के पौधे को सड़ा कर उससे जो रेशा प्राप्त किया जाता है, फिर जब वो जूट का पौधा है तो वो हमारे लिए उतना उपयोगी नहीं है, लेकिन जब हम जूट के पौधे रेशा जो प्राप्त किया जाता है उसे सड़ा कर फिर उसके रूप में परिवर्तित करते हैं और उसे और ज़्यादा उपयोगी और मूल्यवान बनाते हैं, चाहे हम उसे अपने दरी के रूप में प्रयोग करें, गलीचे के रूप में प्रयोग किया जाए, अलग-अलग टाइप के जो पर्दे हैं या कपड़े के रूप में हम प्रयोग करें, तो उस जूट के पौधे को हमने और उपयोगी और मूल्यवान बनाकर अपने उपयोग के लायक जो है उसे परिवर्तित कर लिया। ठीक उसी प्रकार हम बात करते हैं जो खदान से प्राप्त अलग-अलग टाइप के अयस्क हैं। अयस्क को भी जब वो धरातल के नीचे भूगर्भ मिल रहा है तो वे एक सामान्य अयस्क के रूप में मिल रहा है। फिर वो अयस्क को हम ऐसे ही प्रयोग में नहीं लाते, हम उसे साफ करके शोधित करेंगे, फिर उसे गला कर और अपने मन चाहे रूप में परिवर्तित करेंगे और अपने उपयोग के लायक बनाते हैं। तो ये सारी जो प्रक्रिया है, हम फिर से बात करेंगे कि जो एक कच्चा माल है उसे परिवर्तित और परिशोधित करने की जो प्रक्रिया है, उसके रूप परिवर्तन करने की जो प्रक्रिया है वो किसी न किसी विनिर्माण उद्योग में होती है। तो हम इसे सामान्य शब्दों में समझ सकते हैं कि कच्चे माल को परिवर्तित करके या परिशोधित करके उसके रूप परिवर्तन की जो सतत प्रक्रिया होती है उसे ही हम विनिर्माण उद्योग कहते हैं।
अब हम इस पे देख लेते हैं कि आ, कच्चे माल का रूप परिवर्तन हो रहा है तो वो कच्चा माल कुछ भी हो सकता है और किसी भी सोर्स से प्राप्त किया जा सकता है। जैसे वनों से प्राप्त उद्योग हम बीड़ी उद्योग लगा रहे हैं, उसे अपने उपयोग के लिए बना रहे हैं तो तेंदू पत्ता जो है वो उसके लिए कच्चा माल है। कृषि से प्राप्त आ, कोई उत्पाद हो सकता है, फिर हम किसी भी फसल की जैसे सूती वस्त्र उद्योग हम लगा रहे हैं तो कपास कृषि से प्राप्त जो पदार्थ है वो हमारे लिए एक कच्चा माल है। जूट की हम बात करें उससे हम अलग-अलग उपयोग में परिवर्तित कर रहे हैं। हम चीनी उद्योग की बात कर लें तो चीनी उद्योग के लिए कच्चा माल हम कृषि से जो है वो प्राप्त कर रहे हैं। फिर हम अलग-अलग टाइप के खनन उद्योग से जो प्राप्त अयस्क हैं, खनन से प्राप्त जो अयस्क हैं उसे हम खनिज उद्योग के रूप में प्रयोग में लाते हैं कच्चे माल के रूप में। तो कच्चा माल किसी भी सोर्स से प्राप्त किया जा सकता है, चाहे वो वनों से आधारित हो, कृषि संबंधी उत्पाद हो या खनिज से संबंधित उत्पाद हो, कुछ भी हो सकता है। अब हम ये देखते हैं कि कोई एक दो विनिर्माण उद्योग है तो जो जो कच्चा माल एक विनिर्माण उद्योग के लिए तैयार माल होगा वो दूसरे के लिए कच्चा माल हो सकता है। जैसे कि लोहा और इस्पात उद्योग में, लौह इस्पात उद्योग की जब हम बात करेंगे तो उसमें इस्पात जो है वो एक तैयार माल होता है, लेकिन उसी इस्पात को जब हम इंजीनियरिंग उद्योग में प्रयोग में लाते हैं तो इंजीनियरिंग उद्योग के लिए वो एक कच्चा माल हो गया। तो हम देखते हैं कि ज़रूरी नहीं है कि एक हर उद्योग के लिए कच्चा माल जो है वो एक समान हो। जैसा भी हमने बात की कि एक उद्योग में तैयार माल दूसरे उद्योग के लिए कच्चा माल हो सकता है। तो ये हो गई विनिर्माण उद्योग की बात और हम ये कैसे इससे कच्चा माल किन-किन स्रोतों के द्वारा सोर्स से प्राप्त करते हैं। अब हम ये देखते हैं कि उद्योगों का महत्व क्या है, उद्योग हमारे लिए क्यों आवश्यक हैं। तो बच्चों, हम आ, किसी भी राष्ट्र के विकास की जब हम बात करते हैं तो उस देश की प्रगति या विकास को हम वहाँ पर होने वाली जो औद्योगिक प्रगति है उसके आधार पर उसका मेजरमेंट करते हैं या हम उसे मापते हैं। हमारे राष्ट्र की आय का, राष्ट्रीय आय का एक महत्वपूर्ण हिस्सा जो है वो इन उद्योगों से हमें प्राप्त होता है।
इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो देश में निवास करने वाली अधिकांश जनसंख्या है, वहाँ उनके लिए ये एक रोजगार का महत्वपूर्ण सोर्स होता है। ये बहुत सारे श्रमिकों को रोजगार जो है वो प्रदान करता है उद्योग। फिर हम बात करते हैं, चूँकि हमारा भारत एक विकासशील देश है, हमें पता है, लेकिन यहाँ पर जितने भी प्रकार के जो प्राकृतिक और मानवीय संसाधन मिलते हैं, उसके आधार पर यदि हम पूरी तरह से इसका यूटिलाइज कर लें, इसे उपयोग कर लें, तो ये बहुत जल्द जो है, बहुत शीघ्र एक विकसित अर्थव्यवस्था के रूप में उभर कर हमारे सामने आएगा। हम देखते हैं हमारे देश में स्वतंत्रता प्राप्ति के पहले एक अलग सिनेरियो था और जैसे ही हमने स्वतंत्रता प्राप्त की तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद हमारा एक महत्वपूर्ण उद्देश्य था राष्ट्र का कि हम हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बने और विकास की तीव्र गति को प्राप्त कर लें। तो इन दोनों ही चीज़ों को पाने के लिए जो औद्योगिकरण है या हम कहें कि उद्योगों का जो विकास है, वो उद्योग चाहे खनिज से संबंधित हो, कृषि उत्पाद से संबंधित हो, पशु उत्पाद से संबंधित हो, इन सभी क्षेत्रों में विकास करने के लिए हमने उद्योगों की तरफ जो है वो अपना एक महत्वपूर्ण आकर्षण आकर्षण जो है वो रखा और उद्योगों के विकास के लिए बहुत सारे महत्वपूर्ण कदम उठाए। तो हम देखते हैं कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जो पंचवर्षीय योजनाएं बनी बनाई गई, उसमें हमने औद्योगिकरण के विकास की जो गति है उस द्रुत गति को पा लिया है। अब उद्योगों के महत्व के बाद हम बात कर लेते हैं उद्योगों के वर्गीकरण पर। तो हम देखते हैं कि जो उद्योगों का वर्गीकरण किया जाता है वो अलग-अलग प्रकार से, उसमें जैसे उद्योगों का जो आकार होता है, उद्योगों का जो स्वामित्व है उसके आधार पर, कच्चे माल के सोर्स के आधार पर और उपयोगिता के आधार पर, ये इतने प्रकार के जो मुख्य वर्गीकरण हैं उद्योग के, ये इस विषय पर हम बात करते हैं। एक एक पर एक एक करके सभी पर हम चर्चा करेंगे। तो मुख्य वर्गीकरण हमने ये चार देखे। अब हर एक वर्गीकरण जो है उसकी हम बात करते हैं। तो पहला है उद्योगों की प्रकृति के आधार पर। उद्योग किस प्रकृति का है, तो इसमें प्रमुख रूप से दो हम देखते हैं। पहला है आपका ग्रामीण उद्योग और दूसरा है कुटीर उद्योग।
ग्रामीण उद्योग जो है ये पूरी तरह से ग्रामीण क्षेत्र में स्थित होते हैं, जो ग्रामीण उद्योग होते हैं और जो वहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में लोग निवास करते हैं, जो जनसंख्या निवास करती है वो ग्रामीण लोगों की आवश्यकताओं को इन उद्योगों के द्वारा पूरा किया जाता है। यहाँ पर इन ग्रामीण उद्योगों में हम देखेंगे कि जो स्थानीय रूप से जो श्रम मिलता है, जो वहीं लोकल लेबर जो रहते हैं उनका उपयोग किया जाता है, मतलब स्थानीय श्रम, उसके बाद कच्चा माल और मशीनरी जो भी है वो जहाँ उसी स्थान पर स्थानीय रूप से उपलब्ध होती है और उनका उपयोग किया जाता है। अब प्रमुख रूप से जो उद्योग होते हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। जो कोल्हू की सहायता से तेल निकालना, या आप महाराष्ट्र में चले जाएं तो गन्ने का रस जो है वहाँ पर कोल्हू की सहायता से निकाला जाता है, ये हो गया। इसके अलावा जो आटा पीसने का काम है और अलग-अलग प्रकार के जो कृषि उपकरण और औजार बनाए जाते हैं, ये सभी उद्योग जो हैं वो ग्रामीण उद्योग के अंतर्गत आते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं जो दूसरा वर्गीकरण है इसका, वो है कुटीर उद्योग। कुटीर उद्योग में जो वस्तुओं का निर्माण है वो एक घर में वहाँ के परिवार के सदस्यों सदस्यों के द्वारा ही किया जाता है और इसमें हम देखेंगे कि जो कच्चा माल है वो भी स्थानीय होता है। यहाँ पर जो निर्मित वस्तुएं होती हैं उनका उपयोग जो ग्रामीण क्षेत्र में लोग रहते हैं या उसके आसपास के स्थानीय स्तर पर ही किया जाता है और उसी स्थानीय बाजार में इसे बेचा भी जाता है। हम देखें यदि यातायात या जो पूंजी की बात करें तो इन दोनों का ही उपयोग इस कुटीर उद्योग में नहीं के बराबर होता है, उतना अधिक जो है ये इन उद्योगों को प्रभावित नहीं करती। कुटीर उद्योग जो है वो हमारे भारत का बहुत प्राचीन समय से चला आ रहा उद्योग है, या हम कहें कि एकदम प्राचीनतम उद्योग है जो विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में ही विकसित होता है। इसके द्वारा हम देखेंगे कि जो ग्रामीण क्षेत्र में कुटीर उद्योग लगाए जाते हैं तो खाली समय पे जो कृषक हैं उनको एक प्रकार से रोजगार मिल जाता है और उनकी आय भी जो है वो बढ़ती है। जो अलग-अलग प्रकार के बर्तन हैं, मतलब अलग-अलग धातुओं के, जैसे तांबा है, कांसा है, पीतल है, ये बनाना या ईंट बनाने का काम, रस्सी बनाने का काम, चीनी मिट्टी के बर्तन बनाने का काम, जूते, चप्पल या हम कहें जो चर्म पदार्थ हैं या चर्म शोधक पदार्थ हैं, ये जो उद्योग हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं कि आकार के आधार पर, तो जब हम आकार के आधार पर बात करें, पहला है आपका छोटे पैमाने के उद्योग। छोटे पैमाने के जो उद्योग हैं ये कुटीर उद्योग से थोड़े आ, इनका रूप बड़ा होता है, लेकिन लघु उद्योग से ये उद्योग जो है वो छोटे होते हैं। इसमें पूंजी की मात्रा जो है वो कम लगती है, मशीनों का भी उपयोग जो है वो आ, कम मात्रा में मशीनों की भी आवश्यकता होती है। और हम देखते हैं कि इसमें जो मशीनें लगाई जाती हैं वो छोटी तो होती हैं, लेकिन बिजली से चलने वाली या विद्युत से चलने वाली मशीनों का अधिकतर जो उपयोग है वो किया जाता है। यहाँ पर कच्चा माल जो है इसमें दूर क्षेत्र से मंगाया जाता है, जो आसपास के क्षेत्र होते हैं वहाँ पर से भी मंगाया जाता है। और इन छोटे उद्योगों में या छोटे पैमाने के उद्योगों में जो माल तैयार किया जाता है या उद्योगों में जो माल बनता है उसे स्थानीय बाजार के अतिरिक्त जो आसपास के दूर दराज के क्षेत्र हैं उन बाजारों तक भी पहुंचाया जाता है। दूसरा है आपका, हम देखते हैं मध्यम पैमाने के उद्योग। ये उद्योग जो हैं ये आकार में तो लघु उद्योगों से बड़े होते हैं, लेकिन वृहद पैमाने के जो उद्योग हैं उनसे थोड़े छोटे हैं, छोटे होते हैं। इसमें हम देखेंगे कि अधिक मात्रा में हमें पूंजी की आवश्यकता होती है और अपेक्षाकृत जो बड़ी मशीनें हैं उनका प्रयोग जो है वो इन मध्यम पैमाने के उद्योगों में किया जाता है। इसके अलावा हम देखेंगे कि जो इसमें इन उद्योगों में जो श्रमिक काम करते हैं उनकी संख्या भी जो छोटे पैमाने के उद्योग हैं उनकी अपेक्षा अधिक श्रम की आवश्यकता होती है। कच्चा माल आसपास क्षेत्र के अलावा जो दूर स्थित राज्य हैं या जो देश होते हैं उनसे मंगाया जाता है और सभी जो निर्मित माल है वो दूर दराज के क्षेत्र या हम कहें कि अन्य राज्यों या अन्य देशों में भी उनकी बिक्री जो है तैयार माल की की जाती है। मतलब इनके बाजार का जो क्षेत्र होता है वो बहुत अधिक विकसित होता है। इसके अंतर्गत हम रेशमी वस्त्र है, चीनी है, साबुन है या कागज़, इस प्रकार के जो उद्योग हैं उसे हम इस मध्यम पैमाने के उद्योग के अंतर्गत शामिल करते हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं वृहद पैमाने के उद्योग। तो इसमें बृहद पैमाने के उद्योग, जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, एक वृहद पैमाने पर इसमें उत्पादन कार्य जो है वो किया जाता है और इसके लिए बहुत बड़ी-बड़ी मशीनें जो हैं वो उपयोग की जाती हैं। बड़ी मशीनों के अलावा इसमें श्रम की भी जो है वो बहुत अधिक आवश्यकता होती है और बड़ी मात्रा में ऊर्जा के लिए विद्युत शक्ति की आवश्यकता होती है, ईंधन की आवश्यकता होती है और एक वृहद पैमाने पर पूंजी लगाने की आवश्यकता होती है। मतलब बहुत अधिक पूंजी की भी वृहद पैमाने के उद्योग में आवश्यकता होती है।
तो ये सभी जो हैं वो वृहद पैमाने के उद्योग की विशेषताएँ हैं। और हम पूरे विश्व में देखें तो जो पश्चिमी यूरोप है वहाँ पर बहुत अधिक जो है संख्या हमें वृहद पैमाने के उद्योगों की देखने को मिलती है। हम द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के समय की बात करें तो संयुक्त राज्य अमेरिका में इसका तब बहुत अधिक विस्तार हुआ है। और जैसे कौन-कौन से उद्योग इसके अंतर्गत आते हैं तो हम बात करें लौह इस्पात उद्योग है, सूती वस्त्र उद्योग है, या बड़ी-बड़ी मशीनें और औजार बनाने का जो काम है और अलग-अलग प्रकार के जो विद्युत उपकरण बनाए जाते हैं वो सभी आपके वृहद पैमाने के उद्योग के अंतर्गत आते हैं। अब आ, हम अगला जो है वो बात करते हैं जो तैयार माल है, उद्योगों में जो माल तैयार किया जाता है उसकी उपयोगिता के आधार पर। तो इसमें भी प्रमुख रूप से फिर दो वर्गीकरण हमें देखने को मिलते हैं। पहला है आधारभूत उद्योग और दूसरा है आपका उपभोक्ता उद्योग। तो आधारभूत उद्योग जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है कि ये अन्य जो उद्योग हैं उनके लिए एक आधार का काम करते हैं। या हम ये कहें दूसरा नाम इसका आधारभूत उद्योग का पूंजीगत उद्योग भी है। ये एक ऐसे उद्योग होते हैं जिनका जो उत्पाद है वो अन्य उद्योगों में उत्पादन के लिए या अन्य चीज़ों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसीलिए नाम ही इसका है आधारभूत उद्योग। और एक उदाहरण के लिए हम देख लेते हैं जैसे कि लौह इस्पात उद्योग है। लौह इस्पात उद्योग जो है वो एक आधारभूत उद्योग है क्योंकि इसमें एक इस्पात जो तैयार किया जाता है वो बाकी जितने भी उद्योग हैं उसमें मशीनें तो उपयोग की ही जाएंगी, मशीनों का उपयोग तो आ, हर उद्योग में होगा। तो इसके लिए जो मशीन बनाए जाएंगे उसके लिए कच्चा माल जो है वो आपके इसी लौह इस्पात उद्योग से प्राप्त किया जाता है। इसलिए हम लौह इस्पात उद्योग को एक प्रमुख आधारभूत उद्योग भी कहते हैं। इनके अलावा हम बात कर लें जो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग है या पेट्रो रसायन उद्योग है और अन्य जो धातु शोधन उद्योग होते हैं वो भी आधारभूत उद्योग के एक प्रमुख उदाहरण होते हैं। क्योंकि इंजीनियरिंग उद्योग में या रसायन उद्योग में जो अलग-अलग प्रकार के केमिकल प्रयोग में लाए जाते हैं, इंजीनियरिंग उद्योग में जो अलग-अलग प्रकार की मशीनें और उपकरण बनाए जाते हैं जो कि आपके दूसरे उद्योग में उत्पादन के लिए आवश्यक होते हैं। रसायन रसायनों की हम बात करें या धातु शोधन की उद्योग की जो हम बात करते हैं तो वो भी दूसरे उद्योगों के लिए एक प्रमुख आधार होते हैं और एक कई बार ये कच्चे माल का भी काम जो है वो करते हैं। तो ये सभी उद्योग जो हैं वो आधारभूत उद्योग के अंतर्गत आते हैं। हम बात करें हमारे भारत में आधारभूत उद्योग की जो शुरुआत है वो 1907 से हुई थी, जिसकी आधारशिला जो है वो जमशेद जी टाटा के द्वारा जमशेदपुर में रखी गई थी। और स्वतंत्रता के बाद हम देखते हैं कि जो लौह इस्पात है या धातु शोधन है, रसायन है, सीमेंट उद्योग है, मशीनरी उद्योग है, इन सभी उद्योगों का विकास बहुत ही तीव्र गति से हुआ है। और बाकी अन्य उद्योगों का यदि हमें देश में विकास करना है तो इसके लिए या हम आ, किसी भी देश को आत्मनिर्भर और स्वावलंबी होने के लिए हम देखते हैं कि वहाँ पर ये जो अलग-अलग प्रकार के आधारभूत उद्योग हैं उनका विकास होना जो है वो बहुत अधिक आवश्यक है। दूसरा इसका वर्गीकरण हमने देखा उपभोक्ता उद्योग। तो उपभोक्ता उद्योग के अंतर्गत वो सभी उद्योग आते हैं जो इन उद्योगों में वस्तुएँ जो तैयार की जाती हैं वो अलग-अलग मतलब सभी व्यक्तियों के लिए, चाहे वो संस्थाओं के लिए, उपयोग के लिए, उनकी आवश्यकताओं के पूर्ति के लिए जो है वो बनाई जाती हैं। इसीलिए इसका नाम ही है उपभोक्ता उद्योग। तो इस उद्योग के अंतर्गत हम देखेंगे जितनी भी प्रकार की जो घरेलू आवश्यकता की वस्तुएँ हैं या हमारे दैनिक आवश्यकता की वस्तुएँ हैं, इन उद्योगों में निर्मित की जाती हैं। फिर चाहे हम खाद्य तेल की बात करें, हमारा ब्रेड हो गया, पनीर हो गया, दवाइयाँ हो गई या साबुन हो गया, और टेलीविज़न के जो अलग-अलग उपकरण हैं या घरेलू उपकरण भी जो हैं वो इसी उद्योग के अंतर्गत आते हैं, क्योंकि ये हमारे दैनिक और घरेलू आवश्यकताओं की चीज़ें होती हैं। तो जितनी भी चीज़ें जो हम अपने उपयोग में, अपनी दिनचर्या में लेकर आते हैं, जिनका निर्माण जो है वो इन उद्योगों में होता है, इसीलिए हम इसे जो है उपभोक्ता उद्योग के नाम से, उपभोक्ता वस्तु उद्योग के नाम से जानते हैं। अभी वर्तमान समय में हम देखेंगे कि विश्व में कई हजारों प्रकार की जो है उपभोक्ता उद्योग संचालित हैं और ये इनके द्वारा अलग-अलग प्रकार की सामग्रियों का निर्माण भी किया जाता है। फिर अगला हमारा वर्गीकरण हम देख लेते हैं कच्चे माल की प्रकृति के आधार पर। प्रकृति के आधार का मतलब कोई कच्चा माल जो है आ, वो भारी होता है, आ, ये क जो है वो आ, खास पदार्थ वाला होता है। जैसे इस्पात की हम बात करते हैं, इस्पात उद्योग के लिए जो हम अयस्क प्राप्त करते हैं वो क्या होता है, भार हास वाला होता है। मतलब जब अयस्क को निकाला जाता है उसके बाद वो उसी रूप में हमारे उपयोग के लिए नहीं लाया जा सकता। पहले उसे शोधित करके, शोधन करने के बाद फिर जब वो उपयोग के लायक हमारे बनता है तो जब निकाला जाता है जिस रूप में अयस्क, उससे जब वो उपयोग के लायक बनाया जाता है तो उसके भार में कमी आ जाती है, वजन में जो है वो कमी आ जाती है। और कुछ जो है वो जिनमें जो वजन का है वो उसमें कमी नहीं आती है। जैसे हम वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग की बात करें तो कपास के जो हम धागे हैं वो निकालते हैं, उसका जितना वजन होगा उस कच्चे माल का, धागे का, उससे जब हम जो वस्त्र है वो तैयार करेंगे तो दोनों के तैयार माल में भी और कच्चे माल में कोई कमी हमें देखने को नहीं मिलती है। तो कुछ उद्योग जो हैं वो हल्के कच्चे माल का उपयोग करते हैं और कुछ उद्योग जो हैं वो भारी धातुओं का या भारी वजन वाले कच्चे माल का प्रयोग करते हैं। तो इसके आधार पर दो प्रकार हैं इसके। पहला भारी उद्योग, ऐसे उद्योग जो कच्चे माल के रूप में भारी वस्तुओं का उत्पादन भी करते हैं और कच्चा माल भी इन्हें अधिक वजन वाला उपयोग किया जाता है इनके द्वारा। जैसे कि उदाहरण है लोहा लोहा इस्पात उद्योग, इसका एक सबसे अच्छा उदाहरण है। और दूसरा हम बात करें हल्के उद्योग, ये ऐसे उद्योग होते हैं जो हल्के कच्चे माल का उपयोग करते हैं और इनके द्वारा जो उत्पादन भी किया जाता है तैयार माल, उसका भी वजन जो है वो उतना अधिक नहीं होता है। जैसे इलेक्ट्रॉनिक उद्योग की हम बात कर लें, वस्त्र उद्योग की बात करें या सिलाई की मशीन जो है, ये सभी जो है वो हल्के उद्योग के उदाहरण हैं। फिर अगला वर्गीकरण हम देखते हैं स्वामित्व के आधार पर। स्वामित्व के आधार पर उद्योगों का वर्गीकरण किया गया है और सन उन्नीस सौ इक्यावन से इसे तीन प्रकार के उद्योगों में के रूप में इसे मान्यता दी गई है। पहला है आपका सार्वजनिक उद्योग। ऐसे उद्योग जो जिसके अंतर्गत हम देखेंगे कि भारी और आधारभूत उद्योग तो शामिल हैं ही, लेकिन इन उद्योगों का संचालन जो है वो सरकार के द्वारा, शासन के द्वारा स्वयं किया जाता है, तो इसे हम सार्वजनिक उद्योग कहते हैं। हमारे भारत में हम देख लेते हैं, हमारा दुर्गापुर का इस्पात संयंत्र है या राउरकेला की हम बात करें या भिलाई इस्पात संयंत्र की बात करें, ये सभी जो लौह इस्पात केंद्र हैं वो सार्वजनिक उद्योग के एक बहुत अच्छे उदाहरण हैं।